बच्चों, पिछले कक्षा में आपने a plus B और a minus B का वर्ग और घन करना सीखा और उससे संबंधित प्रश्नों को हल किया। लेकिन यही जब घात बढ़ जाए, जैसे कि a ऋण b का घात छः या फिर a धन b का घात छः, इस प्रकार के यदि गणनाएँ आती है तो वो थोड़ी सी क्लिष्ट हो जाती है आपके लिए। और दूसरा उदाहरण लें, जैसे कि निन्यानवे का घात आठ या एक सौ एक का घात बारह, ये गणना करना काफ़ी कठिन हो जाता है। इस अध्याय में हम a धन b का घात n का प्रसार करना सीखेंगे, जिसके माध्यम से आप किसी भी दो पदों के n घातों का विस्तार लिख सकने में समर्थ होंगे। इसके अवधारणाओं को देखने के बाद इससे संबंधित प्रश्नों को हम हल करेंगे।
धन पूर्णांक घातांक के लिए द्विपद प्रमेय। यदि x तथा a दो बीजीय राशियाँ हो तथा n एक धनात्मक पूर्णांक हो तो x plus a का power n equal to n C zero x का power n plus n C one x का power n minus one into a plus n C two x का power n minus two into a का power two plus n C three x का power n minus three into a का power three plus up to n C r x का power n minus r a का पावर are, फिर इसके आगे भी और पद होगा और अंतिम पद हमें मिलेगा एन सी एन ए का पावर एन, जहाँ पर एन सी जीरो प्रसार में प्रथम पद, एन सी जीरो, एन सी वन द्वितीय पद, एन सी टू तृतीय पद और N C R R plus वनवा पद तथा एन सी एन तथा अंत में जो पद है एन सी एन वह एन प्लस वनवे पद का गुणांक है। तो BINOMIAL THEOREM या द्विपद प्रमेय की सहायता से हमें जो यह सूत्र प्राप्त हुआ है, इसका अवलोकन करने से कुछ महत्वपूर्ण बिंदु निकल करके सामने आते हैं, जिसमें कि पहला बिंदु है कि द्विपद प्रमेय के घातांक n के लिए प्रसार में पदों की कुल संख्या n plus one होती है। अर्थात x प्लस ए का पावर n था तो इसका जो प्रसार होगा तो जो पदों की संख्या होगी वह n plus one होती है। दूसरा कि उत्तरोत्तर पदों में x के घातांक क्रमशः एक एक घटते जाते हैं तथा a के घातांक क्रमशः एक एक बढ़ते जाते हैं। देखिए, पहले पद में x का घात n है और a का घात जीरो है। दूसरे पद में x का घात n माइनस वन है और a का घात एक है। तीसरे पद में x का घात n माइनस टू है और a का घात टू है। तो इस तरीके से उत्तरोत्तर पद में x का घातांक में जो x का जो घातांक है वह घटता जा रहा है और a का जो घातांक है वह क्रमशः बढ़ता जा रहा है। इसमें तीसरा बिंदु यह कि किसी भी पद में x और a के घातांकों का योग n होता है। उदाहरण के तौर पर r plus वनवा पद लें, n c r x का power n minus r a का पावर r, तो x का घात है n माइनस are और a का घात है r, दोनों को जब जोड़ेंगे तो हमें मिल जाएगा n। चलिए आगे देखते हैं x माइनस ए का पावर n का प्रसार। तो द्विपद प्रमेय से हम जानते हैं कि x प्लस ए का पावर n जो होता है यह इक्वल टू होता है n c zero x का power n plus n c one x का power n minus one into a plus n c two x का power n minus two into a square. इस प्रकार आगे भी पद मिलेंगे और r प्लस वन जो पद होगा वह होगा एन सी आर एक्स का power n minus r a का पावर r। इसके बाद कुछ और पद और फिर अंत में हमें मिलेगा एन सी एन ए का पावर n। तो इस सूत्र में यदि हम a के स्थान पर माइनस ए लिख दें तो सूत्र कुछ इस तरीके से रूपांतरित हो जाएगा। तो इसे हम लिखेंगे x माइनस ए का power n equal to n C zero x का power n plus n C one x का power n minus one into minus a plus n C two x का power n minus two into minus a का पावर टू, और इसका जो r प्लस वनवा पद होगा वह होगा एन सी आर एक्स का power n minus r into minus a का पावर are, और अंत में जो पद होगा वह होगा एन सी एन माइनस ए का पावर एन। तो इसको सरल करने पर आपको जो पद होंगे वो एकांतर क्रम में, अल्टरनेट फॉर्म में, पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव इस तरीके से चिन्ह लगेगा। अब आगे देखते हैं वन प्लस एक्स का पावर एन तथा वन माइनस एक्स का पावर एन के प्रसार। तो द्विपद प्रमेय हमने जो देखा वह था x प्लस ए का पावर एन के लिए हमें सूत्र मिला था, x प्लस ए का पावर एन के लिए हमें सूत्र मिला था, वो था x का power n plus n C one x का power n minus one into a plus n C two x का power n minus two into a का पावर टू अप टू ए का पावर एन।
तो चूँकि एन सी ज़ीरो ये वन होता है, इसलिए हमने पहले पद में एन सी ज़ीरो को प्रदर्शित नहीं किया है और उसी प्रकार अंत में एन सी एन इसका भी मान एक होता है। तो इस सूत्र में यदि हम x के स्थान पर एक लिख दें और a के स्थान पर x लिख दें तो जो सूत्र है वह वन प्लस एक्स का पावर n के लिए रूपांतरित हो जाएगा। तो वन प्लस एक्स का पावर n इक्वल टू हमें मिलेगा one plus n C one x plus n C two x का power two plus n C three x का पावर थ्री और इसका इस प्रकार आगे पद मिलेंगे और r plus वनवा जो पद होगा वह हमें मिलेगा एन सी आर एक्स का पावर r और इस प्रकार अंतिम पद x का पावर n मिलेगा। तो ये सूत्र हो गया वन प्लस एक्स का पावर n के लिए, जिसका कि उपयोग हम आगे प्रश्नों को हल करने के लिए करेंगे। पुनः x प्लस ए का पावर n का जो प्रसार था उसमें x के स्थान पर हम एक लिख दें और a के स्थान पर ऋण x लिख देंगे या माइनस एक्स लिख देंगे, तो वो जो सूत्र होगा वह रूपांतरित हो जाएगा वन माइनस एक्स का पावर n के लिए। तो हमें मिलेगा वन माइनस एक्स का power n equal to one minus n C one x plus n C two x का power two minus n C three x का पावर थ्री। इस प्रकार आगे कुछ पद मिलेंगे और r प्लस वनवा पद होगा माइनस वन का power r n C r into x का पावर r, और फिर कुछ पदों के बाद अंत में हमें पद प्राप्त होगा माइनस वन का पावर n इंटू एक्स का पावर n। तो इस प्रकार हमने दो सूत्र देखा, वन प्लस एक्स का पावर n और वन माइनस एक्स का पावर n का प्रसार। अब आगे चलते हैं व्यापक पद पर या जनरल टर्म। तो x प्लस ए का पावर n, इसका हमने जो प्रसार लिखा था, तो इसे कुछ इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि एन सी जीरो एक्स का power n minus zero into a का power zero plus n C one x का power n minus one into a का power one plus n C two x का power n minus two into a का पावर टू और इस प्रकार अंत में ए का पावर n। और इस प्रकार अंत में मिलेगा एन सी एन एक्स का पावर n माइनस एन और ए का पावर n।
तो इसको यदि हम T1, T2, T3 से पदों को व्यक्त करें तो आप लिख पाएंगे कि T1 equal to N C zero x का पावर n minus zero और a का power zero, T2 equal to N C one x का power n minus one a का power one, T3 equal to N C two x का power n minus two a का पावर टू। और इस प्रकार टी आर प्लस वनवा जो पद होगा ये होगा एन सी आर एक्स का पावर n minus are और a का पावर r। तो x प्लस ए का पावर n के विस्तार में जो r plus वनवा पद है यही व्यापक पद कहलाता है और इसका मान हमने देखा होता है एन सी आर एक्स का power n minus r a का पावर r। द्विपद प्रमेय के उपयोग से जब हमने दो पदों का प्रसार किया था तो हम उसके अब मध्य पद देखते हैं कि किस प्रकार एक दिए गए दिए गए व्यंजक बीजी व्यंजक का प्रसार करने के बाद मध्य पद क्या प्राप्त होगा। तो हम यह जानते हैं कि x प्लस ए का पावर n के प्रसार में पदों की संख्या n plus one होती है। इन पदों का मध्य पद n पर निर्भर करता है कि n का मान विषम भी हो सकता है और सम संख्या भी हो सकता है। तो चलिए इसके तो चलिए इसे हम दो स्थिति लेकर के चलते हैं। प्रथम स्थिति, जब n सम है तो इसे हम लिख सकते हैं n equal to two into m. तो इस स्थिति में पदों की जो संख्या होगी यह टू एम प्लस वन होगी। तो इससे यह स्पष्ट है कि शुरुआत से m पद और अंत से m पद छोड़ने पर हमें m plus वनवा पद अर्थात n by two plus वनवा पद बचेगा और यही श्रेणी का मध्य पद होगा। तो उदाहरण के लिए यदि हम n इक्वल टू फोर लेकर के चलें तो कुल पदों की संख्या n plus one अर्थात four plus one equal to five होगी। तो इसे हम व्यक्त कर सकते हैं T one, T two, T three, T four और टी फाइव से। तो देखिए लेफ्ट साइड से यदि हम दो पद लेफ्ट साइड से यदि हम दो पद छोड़ दें और राइट साइड से भी दो पद छोड़ दें तो बीच में जो पद बच रहा है ये है टी थ्री। तो यहां पर n जो है वह सम संख्या थी और कुल पदों की संख्या विषम संख्या थी। जब कुल पदों की संख्या n plus one विषम संख्या होगी तो हमें केवल और केवल एक मध्यपद प्राप्त होगा। अब चलते हैं द्वितीय स्थिति पर, जब n विषम संख्या है तो इसे हम लिख सकते हैं कि माना n equal to two m plus one, तब कुल तब श्रेणी में कुल पदों की संख्या टू एम प्लस टू होगी। तो इससे यह स्पष्ट है कि शुरुआत से m पद और अंत से m पद छोड़ने पर m plus वनवें और m plus टूवें दोनों ही पद मध्य पद होंगे, जो कि क्रमशः n plus one by टूवें पद तथा n plus three by टूवा पद है। तो पूर्व की भांति किसे हम उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं। यदि n equal to five है तब कुल पदों की संख्या n plus one अर्थात सिक्स हो जाएगी। तो इसे हम लिख सकते हैं T one, T two, T three, T four और टी फाइव और अंत में टी सिक्स से। तो लेफ्ट और राइट से दोनों में आपको बराबर पद छोड़ने हैं। तो इस प्रकार T1 और T2 left side से और राइट साइड से T5 और T6 छूट जाएगा। तो बीच में दो पद बच रहे हैं T3 और T4। तो जब n जो है विषम संख्या होती है तब हमें दो मध्य पद प्राप्त होता है। अब चलते हैं पास्कल त्रिभुज पर। पास्कल त्रिभुज या पास्कल ट्रायंगल या फिर मेरु प्रस्तर। तो यदि हम कुछ सर्वसमिका पर विचार करें कि a plus B का पावर जीरो ये इक्वल टू वन होता है, a plus B का power zero equal to one, a plus B का power one equal to a plus b, a plus b का power two, a plus b का whole square equal to a square plus two a b plus b square, a plus b का cube equal to a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. और इसी प्रकार a plus b का पावर फोर इक्वल टू ए का power four plus four a cube b plus six a square b square plus four a b cube plus b का पावर फोर। तो इसके अवलोकन से हमें यह प्राप्त होता है कि प्रसार में पदों की संख्या घातांक से एक अधिक है तथा प्रसार के उत्तरोत्तर पदों में प्रथम पद ए की घातें एक के क्रम से घट रही है, जबकि द्वितीय राशि बी की घातें एक क्रम से बढ़ रही है। अब हम a plus B के उपरोक्त विस्तारों में विभिन्न पदों के गुणांकों को निम्न प्रकार से व्यवस्थित कर सकते हैं। तो पहला में मिला था एक, दूसरे जब a plus B का पावर वन के लिए हमने विस्तार किया था तो वहां पर दो गुणांक मिले था, दो गुणांक मिला था एक और एक। फिर अगले पद में एक दो एक, उसके अगले पद में एक तीन तीन एक और उसके अगले पद में एक चार छह चार एक।
तो यदि आप ध्यान दें, यहाँ पर एक और एक को जोड़ने पर हमें दो प्राप्त हो रहा है। इसी प्रकार दो और एक को जोड़ने पर तीन प्राप्त हो रहा है और इस प्रकार भी राइट में दो और एक को जोड़ने पर हमें तीन मिल रहा है। अगले पद में तीन और एक को जोड़ने पर चार, फिर राइट में तीन और तीन को जोड़ने पर छह और तीन और एक को जोड़ने पर चार मिल रहा है। तो यह संख्याओं का क्रम त्रिभुज की तरह दिखाई देता है तथा यही पास्कल का त्रिभुज कहलाता है। तो अभी हमने जो द्विपद प्रसार के, द्विपद प्रसार की सहायता से गुणांकों को संचय के सूत्र में लिखें तो हमें पास्कल त्रिभुज कुछ इस प्रकार प्राप्त होगा। ज़ीरो सी ज़ीरो, फिर अगले लाइन पे one one C zero, one C one, two C zero, two C one, two C two, three C zero, three C one, three C two, three C three, four C zero, four C one, four C two, four C three और फोर सी फोर। तो पास्कल त्रिभुज में प्रत्येक पंक्ति एक से प्रारंभ होकर एक पर समाप्त होगी। किसी भी पंक्ति में प्रत्येक गुणांक पिछली पंक्ति में इसके दोनों ओर के दो गुणांकों के योग के बराबर होती है। थोड़ी देर पहले हमने उसे देखा है। किसी प्रकार के, किसी प्रसार के गुणांक पिछले प्रसार के गुणांक से प्राप्त कर सकते हैं। किसी घातांक के लिए द्विपद प्रमेय। हम यह जानते हैं कि n एक धनात्मक पूर्णांक है तो द्विपद प्रमेय से हम लिख सकते हैं वन प्लस एक्स का power n equal to one plus n x plus n into n minus one upon factorial two into x square plus n c plus n into n minus one into n minus two upon factorial three into x का पावर थ्री प्लस इस प्रकार कुछ आगे पद प्राप्त होंगे और r plus one पर जो पद हमें मिलेगा वह होगा n into n minus one into n minus two up to n minus r plus one upon r का factorial into r into x का पावर r plus कुछ और पद और अंत में हमें पद मिलेगा x का पावर n। यह परिणाम सिद्ध किया जा सकता है कि यदि n एक धन पूर्णांक ना होकर कोई ऋण पूर्णांक या भिन्न या भिन्न है, इसका प्रमाण तो यहाँ पर हम यह मान लेंगे कि यदि mod of x is less than one, अर्थात यदि x का संख्यात्मक मान एक से कम हो तो भी 1 प्लस एक्स का power n equal to one plus n x plus n into n minus one upon factorial two into x square plus n into n minus one into n minus two upon factorial three into x का पावर थ्री प्लस इस प्रकार आगे भी हमें पद प्राप्त होंगे। तो जहाँ n का मान कोई ऋण पूर्णांक या भिन्न है, तो इस सूत्र के अवलोकन से हम कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं जो कि कुछ इस प्रकार है। ऋण पूर्णांक घातांक, ऋण पूर्णांक घातांक या भिन्नात्मक घातांक के लिए प्रसार का सामान्य रूप वही है जो धन पूर्णांक घातांक के लिए है। प्रसार में पदों की संख्या अनंत होती है क्योंकि गुणांकों के गुणनखंड n, n minus two, n, n minus one, n minus two आदि में से कोई भी गुणनखंड शून्य नहीं हो सकता है। अनंत द्विपद श्रेणी उसी अवस्था में शुद्ध मानी जा सकती है जबकि mod of x is less than one. ऐसा कोई भी प्रतिबंध धन पूर्णांक घातांक के लिए द्विपद प्रमेय पर लागू नहीं होता है। चूँकि n, चूँकि n धन पूर्णांक नहीं है, इसलिए एनसीआर निरर्थक है। अतः भिन्न-भिन्न पदों के गुणांक nc0, nc1, nc2, nc3 आदि न लिखकर इन गुणांकों को विस्तृत रूप में ही लिखा जाता है। यदि हमें a plus x का पावर n का प्रसार लिखना है जहाँ x is less than a है, तो a plus x का पावर n को a का घात n into one plus x upon a का घात n लिखकर 1 प्लस एक्स बाई ए का पावर n का विस्तार ज्ञात कर लेते हैं। पुनः यदि a is less than x हो तो a plus x का पावर n को x का power n into one plus a by x का पावर n लिखकर x का power n into one plus a, one plus a by x का पावर n लिखकर 1 प्लस ए बाई एक्स का पावर n का विस्तार ज्ञात कर लेते हैं।
अब आगे देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण विस्तार। तो हम यह जानते हैं कि जब mod x is less than one हो तो हमें मिलता है वन प्लस एक्स का power n equal to one plus n x plus n into n minus one upon factorial two into x square plus n into n minus one into n minus two upon factorial three into x का पावर थ्री। और इस प्रकार r plus वनवा जो पद होता है वह हमें मिलता है n into n minus one into n minus two up to n minus r plus one upon factorial r into x का पावर r। इसके आगे भी कुछ पद प्राप्त होंगे। अर्थात वन प्लस एक्स का पावर n के विस्तार में जो व्यापक पद है यह टी आर प्लस वन है और ये इक्वल टू होता है n into n minus one into n minus two up to n minus r plus one upon factorial r into x का पावर are. तो जो समीकरण एक हमें जो प्राप्त हुआ था इसमें n के स्थान पर यदि हम माइनस एन लिख दें तो यह सूत्र कुछ इस रूप में रूपांतरित हो जाएगा। वन प्लस एक्स का power minus n equal to one minus n x plus minus n into minus n minus one upon factorial two into x square plus minus n minus n minus one into minus n minus two upon factorial three into x का पावर थ्री। और इस प्रकार आगे भी कुछ पद प्राप्त होंगे। तो इसे हम सरल करके लिख सकते हैं वन प्लस एक्स का power minus n equal to one minus n x plus n into n plus one upon factorial two into x square minus n into n plus one into n plus two upon factorial three into x का पावर थ्री। और इस प्रकार इसका व्यापक पद जो होगा वह होगा माइनस वन का power r into n into n plus one into n plus two up to n plus r minus one upon factorial r into x का पावर are. और इसके बाद भी कुछ पद प्राप्त होंगे। तो माना कि यह समीकरण दो है। तो इस समीकरण दो में जो विस्तार हमें प्राप्त हुआ है इसका व्यापक पद को हम टी आर प्लस वन लिखेंगे, जो कि बराबर है माइनस वन का power r into n into n plus one into n plus two up to n plus r minus one upon factorial r और फिर इंटू एक्स का पावर are.
समीकरण एक में x के स्थान पर माइनस एक्स रखने पर जो हमें सूत्र प्राप्त होगा, वह होगा वन माइनस एक्स का power n equal to one minus n x plus n into n minus one upon factorial two into x square minus n into n minus one into n minus two upon factorial three into x का पावर थ्री प्लस आगे भी कुछ पद हमें प्राप्त होंगे। तो इस विस्तार में इसका जो व्यापक पद है टी आर प्लस वन, यह है माइनस वन का power r into n into n minus one into n minus two up to n minus r plus one upon factorial r into x का पावर are. और समीकरण दो में यदि हम x के स्थान पर माइनस एक्स लिखें तो हमें सूत्र कुछ इस प्रकार प्राप्त होगा। वन माइनस एक्स का power minus n equal to one plus n x plus n into n plus one upon factorial two into x square plus n into n plus one into n plus two upon factorial three into x cube and so on. तो इस पद के विस्तार में जो व्यापक पद है यह टी आर प्लस वनवा पद है और यह बराबर है n into n plus one into n plus two up to n plus r minus one upon factorial r into x का power r. One plus x का पावर माइनस एन के प्रसार में तथा वन माइनस एक्स का पावर माइनस एन के प्रसार में n equal to one two three रखने पर कुछ महत्वपूर्ण प्रसार प्राप्त होते हैं, जो कि इस प्रकार है। तो वन प्लस एक्स का power minus one equal to one minus x plus x square minus x cube plus x का पावर फोर माइनस एक्स का पावर फाइव एंड सो ऑन। तो इसका जो व्यापक पद है यह है माइनस वन का पावर are और एक्स का पावर are. इसी प्रकार वन माइनस एक्स का पावर माइनस वन का प्रसार लिखें तो यह हमें प्राप्त होगा one plus x plus x square plus x cube plus x का पावर फोर एंड सो ऑन। अब देखते हैं वन प्लस एक्स का पावर माइनस टू का विस्तार, जो कि होता है one minus two x plus three x square minus four x cube and so on. तो यदि इसमें हम ध्यान दें तो पद की जो इसके अल्टरनेट पदों पर एकांतर क्रम में धनात्मक या ऋणात्मक चिन्ह लगा हुआ है। तो इसका व्यापक पद है माइनस वन का power r into r plus one into x का पावर are. अब देखते हैं वन माइनस एक्स का power minus two equal to one plus two x plus three x square plus four x cube plus five x का पावर फोर एंड सो ऑन। अब देखते हैं वन प्लस एक्स का power minus three equal to one minus three x plus six x square minus ten x cube and so on. इसका व्यापक पद है माइनस वन का power r into r plus one into r plus two upon factorial two into x का पावर are. और अंत में वन माइनस एक्स का power minus three equal to one plus three x plus six x square plus ten x cube and so on. और इसका जो व्यापक पद है यह है r plus one into r plus two upon factorial two into x का पावर are. अब आगे चलते हैं। वन प्लस एक्स का पावर एन के विस्तार में गुणांकों का योग। तो थोड़ी देर पहले हमने यह देखा है कि वन प्लस एक्स का power n equal to n C zero plus n C one x का power one plus n C two x का power two up to n C n x का पावर एन प्राप्त होता है, जहाँ पर n C zero equal to one होता है। तो इस सूत्र में यदि x के स्थान पर हम एक रख दें तो हमें मिलेगा वन प्लस वन का power n equal to n C zero plus n C one plus n C two plus n plus n C three up to n C n. तो यदि इसका क्रम बदल दें या अर्थात लेफ्ट को राइट में और राइट को लेफ्ट में लिखें तो हमें मिलेगा n C zero plus n C one plus n C two up to n C n equal to two का पावर एन। तो ये काफी महत्वपूर्ण सूत्र है जिसका कि उपयोग बहुत सारे प्रश्नों को सरल करने के लिए हम करेंगे और साथ में संचय सिद्धांत में भी इसका उपयोग हमने किया है। तो इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि वन प्लस एक्स का पावर एन के प्रसार में सभी पदों के गुणांकों का योग टू का पावर एन होता है।
कभी-कभी द्विपद गुणांकों को अर्थात nc0, nc1, nc2, ncn को संक्षिप्त रूप में c0, c1, c2, c3, cn से भी निरूपित करते हैं। तो इस आधार पर जो सूत्र हमें प्राप्त हुआ है उसे हम लिख सकते हैं c0 plus c1 plus c2 plus c3 up to cn equal to two का पावर n, या फिर c1 plus c2 plus c3 up to cn equal to two का पावर n माइनस वन। अब देखते हैं वन प्लस एक्स का पावर n के विस्तार में सभी सम पदों के गुणांकों का योग सभी विषम पदों के गुणांकों के योग के बराबर होता है, अर्थात प्रत्येक 2 का पावर n माइनस वन के बराबर होता है। तो हमने जो सूत्र देखा था कि 1 प्लस एक्स का power n equal to n C zero plus n C one x plus n C two x square up to n C n x का पावर n। इस सूत्र में यदि हम x के स्थान पर माइनस वन रख दें तो हमें प्राप्त होगा लेफ्ट साइड पर जीरो और राइट साइड पर n C zero minus n C one plus n C two minus n C three and so on. तो जो ऋणात्मक पद है उसे हम लेफ्ट पे ले लेते हैं और जो धनात्मक पद है उन्हें हम राइट में ही रहने देते हैं। तो इस प्रकार हमें प्राप्त होगा n C one plus n C three plus n C five and so on equal to n C zero plus n C two plus n C four and so on. या फिर हम लिख सकते हैं n C zero plus n C two plus n C four and so on equal to one by two गुणा संपूर्ण गुणांकों का योग। तो इसे आगे सरल करने पर हमें मिलेगा वन बाई टू इंटू टू का पावर एन इक्वल टू टू का पावर एन माइनस वन। तो इस प्रकार हमें प्राप्त हुआ कि C zero plus C two plus C three plus C four and so on equal to C one plus C three plus C five and so on, ये इक्वल टू होता है टू का पावर एन माइनस वन के।